नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने। हिंदुस्तान में टेक्स्ट बुक्स में से, स्कूल के टेक्स्ट बुक्स में से मुगल साम्राज्य की जानकारी खत्म की जा रही है, लेकिन हम तो कर सकते हैं। हम असल में टेक्स्ट बुक्स नहीं लिख रहे हैं, हम तो आम जनता के लिए प्रोग्राम बनाते हैं और बातचीत करते हैं। तो आज हम मुगल साम्राज्य के बारे में ही बात करेंगे, लेकिन मुगल साम्राज्य के जेनिथ या जब वो सबसे पावरफुल थे हिंदुस्तान में, उस पीरियड के नहीं, लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के, 19वीं शताब्दी के पहले भाग के, अठारह सौ सत्तावन के पहले की घटनाओं के बात करने का कारण है कि मेरे पास एक किताब है, The Broken Script, Swapna Liddle ji ने लिखा है, Delhi under the East India Company and the fall of the Mughal dynasty 1803-1857। Swapna Liddle ji, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको सबसे पहले तो बधाई, एक बहुत ही बेहतरीन और सिंपली समझने वाली एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स इशू के बारे में एक किताब लिखी है आपने, उसके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस।
बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मुझे यहाँ बुलाया उसके लिए और मौका दिया कि मैं इस अपनी किताब के बारे में बात करूँ, तो बहुत बहुत धन्यवाद।
आपने इस किताब का जो टाइम पीरियड है 1803 से लेके अठारह सौ सत्तावन है, थोड़ा सा ओवरलैप उसके आप पीछे से शुरू होती है, थोड़ी बाद तक जाती है, नेचुरली उसकी ज़रूरत है। 1803 मेरे ख्याल से आपने इसलिए चुना क्योंकि उसी साल अंग्रेज़ों का एक एग्रीमेंट होता है मराठाओं के साथ और Delhi की एक तरह से ट्रांसफ़र ऑफ पावर को हम अगर हम वो शब्द यूज़ कर सकते हैं। आप इतिहास के बारे में बहुत कुछ लिखते आई हैं, इतिहास पढ़ा भी है आपने। ये किताब दरअसल एक ऐसे सब्जेक्ट के बारे में लिखा गया जिस पे लिखा तो बहुत गया है, लेकिन शायद हमेशा पर्याप्त नहीं लगा है। आपको क्या मतलब प्रॉम्प्ट किया ये किताब पे काम करने के लिए?
अम, आप सही कह रहे हैं, लिखा काफ़ी कुछ गया। अगर Delhi के ऊपर अगर देखा जाए तो 19वीं शताब्दी की Delhi, उसके ऊपर काफ़ी लोगों ने बहुत कुछ लिखा है।
जी। बहुत कुछ, हाँ।
अंग्रेज़ी में भी लिखा गया है, उर्दू में बहुत कुछ लिखा गया है, पॉपुलर लेवल पे काफ़ी लिखा गया है, कुछ किताबें थोड़ी एकेडमिक टाइप की भी आई हैं।
जी।
तो या तो ये है कि बहुत स्पेशलाइज्ड तरीके से लिखा गया है, या तो आर्ट के ऊपर या कोई लिटरेचर के ऊपर, लिटरेरी लिटरेरी हिस्ट्रीज काफ़ी हैं। ज़ाहिर है कि अगर गालिब पे आप लिख रहे हैं तो Delhi के ऊपर भी लिख रहे हैं।
बिल्कुल। जी।
पर अ, मेरे ख्याल में जो ज़्यादातर पॉपुलर राइटिंग जो उस दौर की हिस्ट्री के ऊपर आई है, जिस उसके इतिहास पे आई है, वो एक बहुत रोमांटिक और रोमांटिसाइज्ड, आइडियलाइज्ड
हम्म।
जो उसका जो लहज़ा है वो वो है।
हम्म।
वो लहजा वो है उसका बहुत ही आइडियलाइज्ड कि मुग़ल कोर्ट है जिसमें कोई अंग्रेज़ों के आने से कोई इफ़ेक्ट नहीं हुआ है, कोई फ़र्क बदलाव नहीं आया है। वो बैठ के मुग़ल बादशाह अपने लाल किले में मुशायरे कर रहे हैं और यहाँ पे सल्तनत आई और गई कुछ पता नहीं चला किसी को कब अंग्रेज़ आ गए।
हम्म। हम्म।
तो
मतलब शतरंज के खिलाड़ी पार्ट टू।
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल बिल्कुल उसी तरह से दिखाया जाता है। तो मैं जब मैंने इस पे ऊपर काम करना शुरू किया, मेरे ध्यान में यही था कि मैं देखूं कि है क्या, सच्चाई क्या है।
हम्म।
क्या वाकई ऐसा था कि मुग़ल बिल्कुल इनको कुछ पता ही नहीं था कि ये ब्रिटिश आ रहे हैं, उनका क्या असर होगा, वो अपनी ही धुन में चले जा रहे थे, मुशायरे कर रहे थे, जो कुछ भी हो रहा था।
जी।
तो वो आइडिया था उसके पीछे करने का जो सबब था वो किताब का यही था।
हम्म।
और जब मैंने किताब लिखी और जब मैंने उसके ऊपर तहकीकात करनी शुरू की, रिसर्च करना शुरू किया, तब मुझे पता चला कि हाँ, ये दौर जो है बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि मुग़ल जो हैं, जिनको हम जिस तरह से देखते हैं, वो कॉलोनियलिज्म के बारे में वो कुछ कर नहीं पाते हैं, वो अलग बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कॉलोनियलिज्म की एक ऐसी ताकत है जो अपना उसका लॉजिक रेजिस्ट नहीं कर पाते हैं, वो वो उसको रोक नहीं पाते हैं।
मतलब कुछ कर नहीं पाते, मतलब रेजिस्ट नहीं कर पाते। हम्म। जी।
मुग़ल साम्राज्य ख़त्म हो चुका है तब तक, ख़त्म हो चुका है।
हम्म। लगभग नाम के लिए बचा हुआ है मतलब।
हाँ, बिल्कुल, नाम नाम भी उस वक्त तक, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उनके पास ना ख़जाने हैं, ना उनके पास कोई आ, आ, सेनाएं हैं, बस एक नाम है।
मतलब 1803 में जब आए तब तो ऑलरेडी मराठाओं के प्रोटेक्टिव हो गए थे ये लोग। हम्म।
पर नाम को किस तरह से वो इस्तेमाल करते हैं, एक ये कल्चर की बात भी है, किस तरह से वो मुग़ल नाम जो है, जो लोगों के दिमाग में कुछ सदियों से ये था कि मुग़ल ही हिंदुस्तान के बादशाह हैं, सही जो मायने में जो हुकूमत है वो मुग़लों की है।
हम्म। हम्म। जी।
ये आम जनता, बाकी जो रूलर्स थे उस वक्त हिंदुस्तान में, चाहे वो मराठों को देख लीजिए, चाहे आप सिख को देख लीजिए, ये लोग, हम लोग कई चीज़ हम लोग ये समझते नहीं हैं कि ये सब जो थे, मराठे भी जो थे इस टाइम पे, जो चीफ्स हैं, जो सिंधिया हैं, बड़ौदा स्टेट है, इंदौर स्टेट है, इनके सिक्कों पे भी मुगलों का नाम था।
हम्म। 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 हम्म।
तो ईस्ट इंडिया कंपनी के सिक्कों पे अथॉरिटी थे।
एक तरह से अथॉरिटी थे।
लोगों के दिमाग में ये था कि यही है, तो नाम के वास्ते अभी भी मुगल साम्राज्य जिंदा था और उसको किस तरह से ये उस कल्चरल लेवल पे जिंदा रखने की कोशिश करते हैं, वो काफ़ी हद तक इस किताब में है।
हम्म। तो 19वीं शताब्दी का जो पहले 50 साल, मतलब 1803 से लेके अठारह सौ सत्तावन तक, उस पीरियड में अगर हम समझने की कोशिश करें कि उस समय की ज़िंदगी, राजनीति और संस्कृति Delhi की क्या थी।
तो जी हाँ, बिल्कुल।
सवाल बहुत बड़ा है, लेकिन संक्षेप में मतलब हमारे जो व्यूअर्स हैं वो जानना चाहेंगे कि अठारह में सब कुछ बदल जाता है, तो मोटे तौर पे कि प्री अठारह और पोस्ट अठारह क्या परिवर्तनें आती हैं?
तो मेरी जो किताब है इसका जो डिस्क्रिप्टिव टाइटल है Delhi during the East India Company, और उसका कोई India company, हाँ, Mughal.
जी ji. Delhi under the East India Company and the fall of the Mughal dynasty.
तो उसमें जो पहला शब्द है वो Delhi है, Delhi है, और उसकी भी एक वजह है, ये Delhi की कहानी है।
जी
और मैंने अभी तक तो आपको बोला मुगल क्या कर रहे थे, ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर रही थी, पर काफ़ी हद तक ये कहानी जो मैंने लिखी है वो Delhi के लोगों के बारे में है, और Delhi के लोग क्या हैं और उनके ज़िंदगी में क्या बदलाव आ रहे हैं इस दौर में।
जी जी। हम्म।
और मुझे लगता है कि ये कहानी भी बहुत ही दिलचस्प है, क्योंकि Delhi के लोग, फिर वो रोमांटिसाइजेशन जो होता है कि इस दौर में Delhi के लोगों को ये एक ट्रेडिशनल कल्चर चला आ रहा था जिसमें कोई बदलाव नहीं आया, वो बिल्कुल गलत बात है।
हम्म।
क्योंकि Delhi के लोग, Delhi एक ऐसा शहर था जो कि एक, जिसको आप कह लीजिए कि एजुकेशन का हब रहा है, कल्चर का हब रहा है। ये सिर्फ आज की बात नहीं है, मुगल काल में भी एजुकेशन, लर्निंग, ये सब बहुत Delhi में बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेडिशन था।
Delhi में था, इसके बारे में जानकारी बहुत कम है।
जी हाँ, जी हाँ। तो आप अगर देखिए कि Delhi के लोग, और कोई भी ऐसा कॉस्मोपॉलिटन शहर होता है जो कि कैपिटल है, जो कि एक एजुकेशन हब है, तो उसमें नए-नए विचारों को अपनाना, नई लर्निंग को लेना, उसके बारे में डिबेट करना, ये सब लोगों के को बिल्कुल वो उन, उन, उनकी जो हैबिट बनी हुई होती है।
जी।
और Delhi में भी ये जो स्ट्रॉन्ग जो लर्निंग का ट्रेडिशन था वो था। बल्कि आप अगर आप देखिए कि जो आ, हम फोर्ट विलियम कॉलेज की बात करते हैं, जिस जिसने इंडियन लैंग्वेजेस पे में बहुत काम किया, कॉलोनियल नॉलेज वहाँ पे प्रोड्यूस करने का एक गढ़ रहा है, वहाँ पे भी कई सारे लोग जो कि Delhi से जाते हैं, मीर अमन देहलवी, वो उर्दू में जो काम हो रहा है फोर्ट विलियम कॉलेज में, उसमें बहुत उनका आगे का रोल है एक, तो वो हैं वहाँ से।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 जी। जी।
Delhi से एक और हैं ख्वाजा फरीद, जो सैयद अहमद खान के जो रिफॉर्मर हैं हमारे, उनके ग्रैंडफादर थे, उनके नाना थे, वो जाके उन्होंने वहाँ पे कलकत्ता में काम किया है।
जी। जी। कोलकाता में, हाँ।
तो ये जो ट्रेडिशन था ये था। और Delhi में Delhi कॉलेज जब बनता है 1825 में, है तो वो कॉलोनियल इंस्टीट्यूशन, बट वो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे ये जो हायर एजुकेशन है, कॉलेज एजुकेशन है, काफ़ी हद तक उर्दू में हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो जो कि अलग जो दूसरी जगहों पे जो कॉलोनियल इंस्टीट्यूशंस है उससे अलग है कि उर्दू में लोकल लैंग्वेज में पढ़ाई हो रही है, पर ये जो पढ़ाई का जो सब्जेक्ट्स हैं ये बिल्कुल नए हैं।
हम्म।
Modern political economy, history, science, ये सब मॉडर्न वेस्टर्न नॉलेज जो है वो उर्दू के माध्यम से सीखी जा रही
हम्म। जी। एक सवाल है, आप उर्दू की बात कर रहे हैं, उर्दू तब तक किसी एक खास संप्रदाय की भाषा नहीं बनी थी Delhi में, या वो बाद में बनती है?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
इसके हाँ, क्योंकि क्योंकि आज के हिंदुस्तान में जब भी हम इतिहास की बात करें सबसे पहले एक नेचुरल जागरूकता होती है कि जो दरार है ये हमेशा से ऐसी थी या नहीं थी, नॉन एग्जिस्टेंट थी?
तो ये है जी, आप बहुत सही बोल रहे हैं। एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी, मुझे लगता है कि आपके जो सुनने वाले हैं उनको भी दिलचस्प लगेगी ये बात, वो ये है कि गालिब जो है, हम सब जानते हैं कि उन्होंने फ़ारसी में लिखी शायरी और उर्दू में लिखी।
जी। बहुत हम्म। जी। जी।
वो अपने उर्दू शायरी को, वो जब अपनी शायरी के बारे में बात करते हैं तो कहते हैं मेरा फ़ारसी कलाम और मेरा हिंदी कलाम।
हम्म। हम्म। जी।
वो उसको हिंदी बोलते हैं, अपना उर्दू कलाम नहीं बोलते हैं।
ओके।
उनके ज़माने तक, और गालिब तो काफ़ी अठारह सौ सत्तावन के बाद भी ज़िंदा रहे, वो अपनी जो जिसको हम उर्दू कहते हैं वो उसको हिंदी कहते थे।
जी। जी।
तो ये जो उर्दू हिंदी का जो बंटवारा है, गालिब के ज़माने में गालिब को तो समझ में नहीं आया होगा कि ये क्या बात हो रही है।
हम्म। हम्म। नहीं, मतलब एक लोग फ़ारसी Script फॉलो करते थे, बाकी लोग देवनागरी Script मेरे ख्याल से फॉलो करते।
हाँ, बिल्कुल। पर Delhi में उर्दू ज़बान जिसको उस वक्त हिंदी बोला जाता था, फ़ारसी Script में ही लिखने का चलन था।
हम्म। हम्म।
तो Delhi के लोग यही उसी को इस्तेमाल करते थे और उसमें कोई फ़र्क नहीं है कि, कि आप किस आपका सेक्टेरियन बैकग्राउंड क्या है।
उसी को इस्तेमाल करते थे और उसी में और लोगों से लोगों से बाकायदा मतलब कम्युनिकेशन बरकरार रहता था।
जी हाँ, बिल्कुल। उसमें कुछ मूवमेंट्स आते हैं, जैसे कि एक बहुत जो नाम है वो है अ, मास्टर रामचंद्र का।
हम्म।
मास्टर रामचंद्र एक इंटेलेक्चुअल थे, मैथमेटिशियन थे,
हाँ, काफ़ी कई बहुत रेफरेंसेस हैं उनके आपकी किताब में। हाँ।
साइंस उन्होंने पॉपुलराइज करने की कोशिश की और वो साइंटिफिक साइंटिफिक जर्नल्स नहीं कहेंगे, पॉपुलर साइंस जर्नल्स लिखते थे ताकि लोगों में ये फैले, मॉडर्न साइंस के बारे में जानकारी फैले।
जी। हम्म। हम्म।
और वो सारा अपना उर्दू में लिख रहे हैं और एक बहुत ही सिंपल किस्म की उर्दू प्रोज लिख रहे हैं, बहुत लिटरेरी नहीं लिख रहे हैं।
हम्म।
वो आम जनता से मुखातिब होना चाह रहे हैं, इसलिए बहुत ही बहुत ही आसान एक भाषा है जो वो इस्तेमाल करते हैं।
जी।
तो बिल्कुल उर्दू तो वो नेचुरली वो आइडिया ही नहीं है कि ये किसी खास रिलीजन से संबंधित सब नहीं।
जी। संप्रदाय स्पेसिफिक रही हो। तो ये तो है भाषा की बात। एक और चीज़ जानना चाहते हैं जो जो जिस Delhi के बारे में आपने लिखा है, जिसको आज के तारीख में पुरानी Delhi बोला जाता है, यहाँ अगर हम जाते हैं तो क्लियरली डिमार्केटेड हमको संप्रदाय स्पेसिफिक जोन्स दिखाई देते हैं। दरियागंज हिंदुओं का है, फलानी मोहल्ला चितली कब्र तक जामा मस्जिद चितली कब्र के बीच में मुसलमानों का है, उधर चावड़ी बाजार चले जाते हैं वो हिंदुओं का है। तो क्या इस तरह के आपके जोनल डिविजन्स भी थे 19वीं शताब्दी में, या धीरे धीरे बन रहे थे? किस स्टेट में आपने इसको देखा था आपने क्या?
शाहजहानाबाद की अगर हम हिस्ट्री करें एक इत्तेफाक से मैंने अभी अभी मेरी एक और किताब जो मैंने लिखी है वो है एक नक्शे के ऊपर, शाहजहानाबाद का एक नक्शा है बड़ा सा, उसमें ये चीज़ें बहुत बहुत दिख, हाँ बिल्कुल दिख दिखती हैं कि ये जो मोहल्ले संप्रदाय के ऊपर या किसी एथन, और किसी एथनिक आइडेंटिटी पे बने हुए, ये जो आइडिया है कुछ हद तक होता है।
जी। जी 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 हाँ हाँ। बहुत स्पष्ट लिखा गया है हाँ। हम्म। हम्म।
वो इसलिए होता है कि मान लीजिए कोई कश्मीरी पंडित हैं जो आके वहाँ एक जगह पे बस गए हैं, अब हो सकता है कुछ साल बाद कुछ और लोग आके बसें, वो अक्सर ये चाहेंगे कि हमारे बिरादरी के लोग कहाँ पे रह रहे हैं, हम वहीं पे जाके बस जाएं।
हम्म। जी, हम वहाँ पे जाके रहे हैं।
तो ये तो एक थोड़ा सा ह्यूमन नेचर हो जाता है कि ये होता है, कुछ हद तक होता है, बट ये कोई बहुत फॉर्मल सिस्टम नहीं है, नहीं होता है, उतना नहीं होता है।
हम्म। लेकिन ये धर्म के आधार पे शायद नहीं होता होगा उस तरह से, क्योंकि क्योंकि एक ही इलाके से, मतलब एक ही रीजन से लोग निकलते थे अलग अलग धर्मों के।
और ऐसा भी होता है कि कुछ हद तक ऑक्यूपेशन के तौर पे अगर आपका ऑक्यूपेशन एक सा है तो आप एक जगह पे रहेंगे, हाँ, तो उसमें उसमें थोड़े से फायदे हो जाते हैं अपने काम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
जी। बड़ा ही लोग एक ही मोहल्ले में रहते हैं। हाँ, लोगों को पता है काम देना तो एक ही गली में चले गए, पता है कि बीस बड़ाई इकट्ठे रहते हैं तो उनमें से किसी को भी आप एंगेज कर सकते हैं।
हाँ, यहाँ जी बिल्कुल, हाँ हाँ, तो इस तरह से होता था, पर उस तरह से कोई फॉर्मल अलग से डिवीजन नहीं था।
जी। आपने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि 19वीं शताब्दी के 1803 के बाद से मतलब मुगल बस नाम से बादशाह रह गए थे, उनका साम्राज्य मतलब सिर्फ नाम के वास्ते था। तो असल पावर तो अंग्रेज़ों के हाथ में थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में थी। एक बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन होती थी जिसको रेसिडेंट्स बोलते थे ब्रिटिश। अलग अलग लोग आए और अलग अलग लोगों ने छाप, इसको भी आपने किताब में काफ़ी टैकल किया, इसके बारे में जरा बताएंगे?
अम, ये जो रेसिडेंट का जो पोस्ट था, तो पहले तो रेसिडेंट का मतलब ही आप समझ लीजिए कि जैसे जो रहा वहाँ रहता हो या जो कि एम्बेसडर हो जो वहाँ पे पोस्ट किया हुआ, वो नाम थोड़ा सा डिसेप्टिव है क्योंकि ऐसा लगता है कि जैसे कि वो एक रिप्रेजेंटेटिव है ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो मुगलों के दरबार पे रह रहा है, पर असल बात तो वो नहीं थी।
जी। हाँ। जो वहाँ रहता हो, हाँ। हम्म। हम्म।
वही तो मालिक था।
वही सब कुछ वही तो सब कुछ मतलब
<laughs> वही एडमिनिस्ट्रेशन जो है Delhi का एडमिनिस्ट्रेशन वही सरकार थी क्योंकि मुगल बादशाह का की जो हुकूमत थी वो सिर्फ लाल किले तक सीमित थी क्योंकि लाल किले में उनका खुद का परिवार रहता था।
वही सरकार थी। हम्म। और उसके अंदर चलाने के लिए भी खर्चा अंग्रेज़
हाँ अंग्रेज़ों से ही दिया जाता था एक वो एक उनका एग्रीमेंट हुआ था एक ट्रीटी हुई थी।
हम्म।
तो अ, अंग्रेज़ ही सब कुछ थे उस वक्त। तो अ, ये कुछ हद तक मैंने ये बात बताई है कि कुछ पर्सनालिटीज़ की बात की है कैसे शुरुआती दौर में जो रेसिडेंट है वो थोड़ा सा अपने को मुग़ल बादशाह के विज़-आ-वी थोड़ा समझता है कि मुझे थोड़ा सा अदब से पेश आना है, ये सब करना है।
आप खड़े होने के बारे में बात कुछ बता रही थी।
हाँ, कि मुग़लों के सामने कोई भी रेसिडेंट बैठ नहीं सकता था, सब खड़े रहते थे।
जी।
बल्कि ये भी बहुत काफ़ी नेगोशिएशन हुआ इसके ऊपर कि अगर गवर्नर जनरल आएँगे तो क्या वो मुग़ल बादशाह के सामने बैठेंगे कि उनको उनको भी खड़ा रहना पड़ेगा?
या वो भी खड़े रहेंगे।
क्योंकि ये ये बहुत बड़ी चीज़ थी दोनों के तरफ से कि हमारी प्रेस्टीज, हमारा जो रिले और ये सिर्फ Delhi तक नहीं रह जाता था क्योंकि कोई भी ऐसी मुलाकात होती थी उसकी खबर अखबारों में छप के पूरे हिंदुस्तान में पहुँच फैल जाती थी।
हम्म।
तो दोनों के लिए ये बहुत बड़ी चीज़ थी कि किस तरह से हमें लोग देखेंगे कि हम इनके सामने बैठे के खड़े रहे।
जी।
<laughs> तो वो सारी चीज़ें जो नेगोशिएट होती हैं अंग्रेज़ों में और मुग़लों में, वो बहुत पॉलिटिकल वेट रखती हैं।
हम्म।
पर एक और चीज़ जो कि हमें मुझे लगता है देखनी चाहिए वो ये है कि जब ये सब हो रहा है, अंग्रेज़ धीरे धीरे करके मुगल बादशाह को बिल्कुल जैसे कहते हैं कि एक तरफ कर देते हैं।
जी। मतलब 1803 और 1857 के बीच में और एक तरफ हो जाते हैं।
उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के बीच बिल्कुल एक तरफ हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने वो नज़र देना बंद कर दिया। एक नज़र होता था जैसे कि नज़र किसी सबॉर्डिनेट को एक सुपीरियर को देते थे।
हम्म।
कुछ फेस्टिवल्स होते थे मुगलों के, जैसे गिफ्ट देना है, मोहरे देते थे, वो देना उन्होंने बंद कर दिया, अपने सिक्के में उनका नाम हटा दिया।
उसमें जाके कुछ गिफ्ट देना जिसको मतलब हाँ हाँ।
तो इस तरह से धीरे धीरे करके मुगलों को और भी एक तरफ कर दिया था। पर उसी वक्त जो आम जनता है Delhi की और Delhi के बाहर भी, काफ़ी हद तक मुग़ल बादशाह को अभी भी एक नज़र से देखते हैं, जिससे ना ही वो हिंदुस्तान के बादशाह उनके नज़र में हैं और साथ ही में उनकी एक कोई एक स्पिरिचुअल ऑरा जिसको के के वो पीर भी हैं, एक पीर भी हैं, एक उनमें कोई देवीय शक्ति जैसे मान लीजिए आप उस किस्म की है।
हम्म। हम्म।
तो इनफैक्ट ये होता था कि लोग उनके दर्शन करने आते थे। तो सुबह जो लोग यमुना के घाट पे नहाने जाते थे, नहा के फिर वो एक झरोखा दर्शन है लाल किले में।
जी। बाकायदा बादशाह को देखने के लिए, दर्शन करने।
हाँ, तो वो उनके दर्शन करने के लिए वहाँ खड़े हो आ जाते थे और रोज़ सुबह मुगल बादशाह बिल्कुल, बिल्कुल।
हम्म। मतलब साक्षात भगवान या खुदा मानते थे उनको।
और ये अकबर के वक्त से चला आ रहा था।
और राजनीतिक कोई पावर ना होने के बावजूद ये
के बावजूद लोगों के दिमाग में ये था कि ये हैं और बल्कि एटीन फिफ्टीज़ तक अगर हम देख लें, वहाँ तक आते आते कई ऐसे भी लोग थे जो कि अंग्रेज़ी आर्मीज में सिपाही थे, जो कि आ रहे थे मुगल बादशाह के पास कि हम आपके मुरीद बन जाएँगे, आप हमारे पीर बन जाइए।
हम्म। काम करने लगे थे हाँ हम्म। जी।
हाँ, तो बल्कि अंग्रेज़ों ने ये कहना शुरू किया कि भाई ये क्या कर रहे हो, ये तो हमारे सिपाही हैं, ये आपके मुरीद कैसे हो गए?
हम्म। जी।
हाँ, <laughs> तो उनको थोड़ा सा डर लगने लगा था कि ये क्या हो रहा है। और अगर आप देखिए तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में जब विद्रोह जब शुरू होता है तो धीरे धीरे करके जहाँ पूरे हिंद, उत्तरी हिंदुस्तान में, मध्य हिंदुस्तान में जब ये सेनाएँ हैं वो अपने अंग्रेजी अफसरों के खिलाफ बगावत करती हैं, वो सीधे Delhi पहुंचना शुरू हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
और मुगल बादशाह के नाम पे वो चाहते हैं कि हम अपना ये मुगल, ये जो अंग्रेजी सरकार है इसको हम हटा देंगे।
आपका एक बहुत मेजर चैप्टर है अठारह सौ सत्तावन और उस पीरियड में क्या होता है मई और सितंबर के महीनों के बीच में। दो तीन चीज़ें निकल के आती हैं। एक तो ये कि का बहुत ही वायलेंट पीरियड था वो। दूसरी बात ये कि जो आप बोले कि जब जो सैनिक आते हैं तो उस समय बहादुर शाह मतलब ज़फ़र बिल्कुल अनप्रिपेयर्ड हैं, वो नहीं लीडरशिप लेने लेना चाहते हैं, लेकिन एक तरह से उनको मजबूर किया जाता है। तो इसके बारे में ज़रा बताएंगे कि ये प्रोसेस कैसे होता है और वो क्यों नहीं लीडरशिप लेना चाहते थे?
अ, मेरे ख्याल से एक तो ये जो बाद में बात बन के आई और कई अंग्रेज़ उन, उनके तरफ से ये वो एक एक्सपीडियंसी भी थी कि उन्होंने कहना शुरू किया कि ये कंस्पिरेसी थी और सोल्जर्स पहले से जानते थे।
हम्म।
किसी ने कहा कि मुगल बादशाह भी इसमें कंस्पिरेसी में इन्वॉल्व थे, पर ऐसा कोई कंस्पिरेसी नहीं थी।
इन्वॉल्व थे।
जिस ग्यारह में मई अठारह सौ सत्तावन में जब ये जो सैनिक आके खड़े हुए, झरोखे, बल्कि झरोखे के नीचे खड़े हो जाते हैं ये और कहते हैं कि हम आप आ गए हैं, आप हमारे बादशाह हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो पता नहीं था कि क्या हो रहा है।
तब तक बादशाह को पता नहीं कि मेरठ में क्या हुआ है।
तो वो एक तो उनको एकदम से ये नई चीज़ लगती है कि ये क्या हो गया, और फिर उनको ये भी लगता है कि तुम बगावत करके आए हो, अब तुम्हारे पीछे सारे सैनिक सेनाएं आएंगी अंग्रेज़ों की और तुमसे तो वो बदला लेंगे ही और हम लोग को भी, हम भी फंस जाएंगे उसमें।
हम्म। हम्म। साथ में हमको भी
तो इसलिए उनको थोड़ा सा एक सेल्फ प्रिजर्वेशन जिसको कहते हैं, थोड़ा सा लगा कि भाई ये क्या हो रहा है, पता नहीं था कि होने क्या वाला है।
हम्म।
पर ऑफ कोर्स हम जब जैसे देखते हैं कि जैसे आए ये सैनिक, Delhi में जो सैनिक तैनात थे वो भी इनके साथ हो लिए, Delhi के कई सारे लोग भी उठ खड़े हुए और ऐसी वो एक कुछ घंटों के अंदर ऐसी एक स्थिति बन जाती है कि फिर मुगल Bahadur Shah के सामने और कोई चारा नहीं बचता है कि वो उनको कहते हैं अच्छा ठीक है, मैं आपको आपके सिर के ऊपर हाथ रखता हूँ और आपका मैं लीडर बन जाता हूँ और मैं आपका बादशाह हूँ और आप करिए।
हम्म। हम्म।
पर उस वक्त भी हमें देखना चाहिए कि ये सिर्फ वो नहीं है कि आप अंग्रेज़ों को हटा रहे हैं और मुगल बादशाह को फिर से जिंदा कर रहे हैं, मुगल साम्राज्य को फिर से जिंदा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये जो इसके बारे में काम हो चुका है, जो Delhi की जो सरकार बनती है उसमें एक वो उसमें कुछ मुगल शहजादे भी हैं, पर साथ में मुगल ये जो सिपाही हैं इनकी लीडरशिप भी है।
जी। हम्म।
एक नॉमिनेटेड, वो अपने लीडर्स को नॉमिनेट करते हैं।
हम्म।
फिर Delhi के जो सिटीजन्स हैं उनमें से कुछ लोग नॉमिनेट होते हैं।
हम्म।
ये ये एक मिली जुली जिसको एक कोर्ट बोला जाता है, बल्कि ये एक बड़ी मॉडर्न चीज़ है।
हम्म।
ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो आप एक पुराने जो साम्राज्य जो खत्म हो चुका है उसको रिवाइवल हो रहा है, ये एक नई चीज़ है और भाई बहुत नई चीज़ें हैं इसमें।
हाँ, ये नहीं कि कि पूरा पावर जी जी। तो अगर हम मॉडर्न स्ट्रक्चर्स, गवर्नेंस स्ट्रक्चर्स के हिसाब से अगर हम देखें तो उस पीरियड में जब विद्रोह होने के बाद अठारह सौ सत्तावन मई और सितंबर के बीच में, तो क्या हम कह सकते हैं कि बहुत अर्ली एक तरह से प्री रिपब्लिकन प्रोसेस कुछ देखने को मिला था?
बिल्कुल, ये आइडिया के हम के आम जान जनता के लोग रिप्रेजेंट करें, और यही नहीं है, ये आइडियाज़ ही नहीं है, एक बहुत ही प्रैक्टिकल तरीके से
कि आम जनता के लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो, हाँ। तो उनका सिलेक्शन कैसे होता? नॉमिनेट कोई कर दे रहा था या?
वो अभी भी, क्योंकि ये सब बिल्कुल नई चीज़ें हैं और वो भी इस कॉन्टेक्स्ट में है जबकि एक वॉर चल रहा है, क्योंकि अंग्रेज़ आके फिर वो एक वो पहाड़ी पे बैठ जाते हैं और बिल्कुल युद्ध रोज़ के की बात हो जाती है।
जी जी। जी जी। जी।
तो उसको प्रैक्टिकल फॉर्म देना थोड़ा सा मुश्किल था उस वक्त, तो वो पूरी तरह से काम नहीं करता है, पर आइडिया जो है वो है।
जी।
और एक कुछ और आइडियाज़ जो कि इस वक्त आ रहे हैं, जो लोग हम लोग कई बार सोचते हैं, जैसे कि आप ड्रेन ऑफ वेल्थ देख लीजिए, हम लोग दादा भाई नौरोजी को काफ़ी वो आइडिया उन्होंने पहली बार आर्टिकुलेट किया किस तरह से कि किस तरह से ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है, अंग्रेजी शासन क्यों खराब है।
हम्म। जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
ये नहीं कि वो फॉरेनर हैं, ये कि आर्थिक कारण है कि हमारा जो जो वेल्थ है इंडिया की वो कहीं और ड्रेन होके जा रही है।
लेकिन क्यों आर्थिक कारण से चला जा रहा है।
ये जो दादा भाई नौरोजी ने बाद में जाके इसको आर्टिकुलेट किया, एक Delhi के एक अखबार नवीस हैं, एक एक जर्नलिस्ट हैं, एडिटर हैं अखबार के
हम्म। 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 अब मोहम्मद बकर की बात कर बाकर की बात हम्म।
मोहम्मद बाकर मोहम्मद बाकर ही वो पहली बार इसको बात को निकाल के लाते हैं कि अंग्रेज़ी जो हुकूमत है उन्होंने क्या किया है कि सारे जो ओहदे हैं, जो ऊँचे ओहदे हैं जिसमें काफ़ी लोगों को पैसा मिलता है, सैलरी मिलती है, वो सब अपने लोगों में रख दिए हैं।
हम्म। अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई खत्म होने के बाद उनको एग्जीक्यूट किया जाता है।
हाँ। उनको इंस्टीट्यूट किया। उन्होंने कहा कि ये जो पैसा है वो इकट्ठा करके अपने घर भेज देते हैं।
हम्म।
इंग्लिस्तान भेज रहे हैं और इससे हमारे देश में फैज़ नहीं फैल रहा है।
हम्म।
यही इसी यही वजह है कि अंग्रेज़ी हुकूमत ख़राब है। और उस वो फिर वो रेशियल एस्पेक्ट्स वगैरह भी लेके आते हैं उसमें।
हिंदुस्तान के पत्रकारिता के इतिहास में मोहम्मद बाकर को पहले martyr in the search for information and bringing it to public माना जाता है।
जी।
हमारे पेशे में उसके बारे में बात होती है। एक बार मौका मिला था, हमने उनके ऊपर एक कार्यक्रम भी किया था अपने ही इस मंच पर।
जी हाँ। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
तो बहुत महत्वपूर्ण तो वायलेंस की जो बात जानना चाह रहा था मैं, बहुत ही वायलेंट पीरियड होता है उस वक्त जब विद्रोह चल रहा है और उसके बाद जब अंग्रेज दोबारा से पावर हासिल कर लेते हैं, इसके बारे में ज़रा बताएँगे?
जी हाँ, वायलेंस तो है। एक तो ये है कि जब विद्रोह छिड़ जाता है जो सोल्जर्स हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि कोई अंग्रेज़ ज़िंदा ना बचे, क्योंकि उनको हर अंग्रेज़ एक थ्रेट लगता है।
जी। जी। बिल्कुल।
एक बच के चले गए और सही बात भी है, हम्म। जो बच के करनाल पहुँच गए उन्होंने तो वो सारी जानकारी पहुँचा दी अपने
जी, वहाँ पे कितने लोग हैं, किस तरह से गैरिसनिंग हुई है, हाँ।
क्या हो रहा हाँ, हाँ। तो उस तरह से उनको लगता है कि ये सब थ्रेट हैं, तो इसलिए हमें इनको ख़त्म कर देना है।
खत्म करना।
और एक और भी तबका है जो Delhi में है, जो कि जो कोलैबोरेट कर रहा है और वो हैं जो Delhi के जो लेबरिंग क्लासेस हैं, जो वर्किंग क्लासेस हैं और उनका आप देखिए उनके जो आइडियाज़ हैं वो थोड़े से फ़र्क हैं।
कोलैबोरेट कर रहा है। हम्म।
वो ये वो ब्रिटिश जो हुकूमत है उसको भी गिराना चाहते हैं, पर वो चाहते हैं कि उस प्रोसेस में हम्म।
हम्म।
ऐसा ना हो कि ठीक है ये तो चले गए, अब एक और हुकूमत ऐसी आई जो कि फिर वो उतना ही एलीट है, उतनी ही रिप्रेसिव है।
जो हम उतना ही रिप्रेसिव हो। हम्म।
तो वो चाहते हैं कि हमारे पास भी कुछ पावर आए और वो हैं जो ये जो लूट जो होती है, चाहे वो अम, अंग्रेज़ी दुकानों पे हो, अंग्रेज़ी लोगों के घरों पे हो, या कई बार वो हिंदुस्तानी जो एलीट थे, जिन उनकी उनकी दुकानों में या उनके घरों में ये कह के कि ये अंग्रेज़ों को को शेल्टर कर रहे हैं, उनको जगह दे रहे हैं, तो पनाह दे रहे हैं, वो उस वो कह के उनको लूटना, उनकी एक ये स्ट्रेटजी है कि हमारे हाथ में पावर आया, हमारे हाथ में पैसा आए, हमारे हाथ में वेपन्स आए, ताकि हम हमारी भी कुछ आ, हम हमारी भी कोई आ, बात यहाँ पे माने लोग।
जी। हम्म उनके भी उनकी भी धनराशि को। जी। जी।
और कुछ हद तक इस, ये एक स्ट्रैटेजी है जो थोड़ी हद तक सफल भी हो जाती है। मुगल बादशाह खुद उनको एक, जैसे कि हमें ये कई बार हम लोग ये भूल जाते हैं कि जो ब्रिटिश इंडियन आर्मीज भी थी, उसमें भी ये कास्ट सिस्टम बहुत चलता था, अपर कास्ट्स रिक्रूट होते थे।
हम्म। जी जी जी। हम्म।
तो यहाँ ये है कि ये कुछ लोअर कास्ट्स हैं जो कि अपनी एक अलग आर्मी बना रहे हैं और वो कह रहे हैं, और बादशाह उनको एक निशान और एक वो सब दे देते हैं कि आप जाइए, आप भी लड़िए। तो उन वो एक उनकी आर्मी एक बन रही है।
हम्म।
बादशाह एक बहुत ही बहुत ही अच्छा मैं आपको उदाहरण देती हूँ कि कोतवाल जो थे Delhi के, उन्होंने थानादारों को एक चिट्ठी लिखी और बोला कि अभी तक आप लोग जब बादशाह को कोई आप चिट्ठी लिखते हैं तो लिखते हैं या उनके बारे में लिखते हैं तो बोलते हैं हज़रत जहाँपना सलामत, और उसके बजाय आप गरीब परवर सलामत लिखिए।
हम्म। जी। जी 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 जी। जी।
ये आइडिया के बादशाह को भी अब बदलना होगा।
तो तो बादशाह बदल जाते हैं, बादशाह भी ये महसूस करते हैं कि अगर मुझे अपने इस पोजीशन पे रहना है तो मुझे गरीबों के लिए भी उनके विचारों को आर्टिकुलेट करना पड़ेगा, जब कुछ पावर आएंगे तो उनके लिए भी काम करना पड़ेगा। एक आखिरी सवाल आपसे, आपने भी अपने किताब में लिखा है बहुत ही मतलब अंत की तरफ कि अठारह सौ सत्तावन एक तरह से Delhi को बदल देती है, और Delhi बदलता है तो पूरा हिंदुस्तान बदलता है। पूरे हिंदुस्तान के बारे में तो नहीं बात करेंगे, लेकिन अठारह सौ सत्तावन ने Delhi में क्या कुछ बदला और कैसे?
Delhi के लिए अठारह सौ सत्तावन एक बहुत ही, जिसको कहते हैं कि वाटरशेड है।
वाटरशेड,
वाटरशेड किस मायने में है वो भी देखना पड़ेगा।
हम्म।
एक तो ये कि सारे मुगल कोर्ट तो ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, वो हम लोग सब जानते हैं।
खत्म हो जाती है। हम्म।
कई सारी नवाबियें, जागीरदारियाँ, वो सब ख़त्म हो जाती हैं।
जी। टाइटल्स खत्म हो जाती हैं सब।
हाँ हाँ, वो सब ख़त्म हो जाती हैं। जो Delhi में ख़ास तौर से ब्रिटिश ने ये फैसला कर लिया था कि वो ये अठारह सौ सत्तावन को एक मुस्लिम रिबेलियन का
हम्म। कम्युनल कैरेक्टर देखें, हाँ।
कैरेक्टर देंगे। तो उसमें उन्होंने क्या किया कि ख़ास तौर पे मुसलमानों के अगेंस्ट बहुत सख्ती से पेश आए और मुसलमानों की हालत ऐसी कर दी कि उनको ज़्यादातर माइग्रेट करना पड़ गया।
क्या? जी।
और कई जगह पहुँचते हैं रामपुर, लाहौर, ये सब इस इस जगहों पे चले जाते हैं, Delhi से निकल के चले जाते हैं।
माइग्रेट करके कहाँ गए? तब तो पाकिस्तान नहीं बना था। अच्छा। Delhi से निकल के चले गए।
तो वो वो जो और Delhi कॉलेज बंद हो जाता है जिस तरह से था, तो कई सारे इंस्टीट्यूशंस जो Delhi के थे जिसके ऊपर ये जो रिच कल्चर जिसकी मैं बात कर रही हूँ, जिसमें मॉडर्निटी भी है, ट्रेडिशन भी है, ट्रेडिशन के बारे में नई नज़र से सोचना, अपने लिटरेरी ट्रेडिशन के बारे में नई नज़र से देखना, ये सब चीज़ें जो चल रही थी वो सब एकदम से ख़त्म हो जाती हैं बाद में।
जी।
और कई चीज़ें जो डेवलपमेंट्स जो Delhi में हो रहे थे वो बाद में जाके आपको लाहौर में दिखेगा, जबकि जहाँ पे उर्दू लिटरेरी मूवमेंट जो नया नया दौर आता है लिटरेरी डेवलपमेंट्स का, वो वहाँ होता है।
जी। जी जी।
Delhi की एक आर्कियोलॉजिकल सोसाइटी थी जिसका आपको बाद में दिखेगा, कनिंघम बाद में बनाते हैं उसको आर्कियोलॉजिकल सर्वे है।
कनिंगहैम हाँ बनते हैं। लेकिन आपने अपने किताब में लिखा है कि किस तरह से अठारह सौ सत्तावन के पहले आर्कियोलॉजी में हिंदुस्तान में और Delhi में खासतौर से खूब काम हो रहा था, उसको बिल्कुल एक्नॉलेज नहीं करती है एएसआई बाद में जब अंग्रेज़ उसको टेक ओवर करते हैं। तो वाकई एक तरह से अठारह सौ सत्तावन ने Delhi बदल दी और Delhi बदलने के साथ पूरा हिंदुस्तान बदलने लगता है, पॉलिटिकल प्रोसेसेस बदल जाते हैं, बादशाह को यहाँ से एग्जाइल में रंगून भेज दिया जाता है और एक तरह से पूरी दुनिया बदल जाती है हिंदुस्तानियों के लिए।
जी।
स्वप्ना जी, हमारे इस कार्यक्रम के आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आपको एक बार फिर से इस बहुत ही बेहतरीन किताब के लिए बहुत बहुत बधाई आपको। हमारे इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद नीलांजन, बहुत मज़ा आया मुझे बात करने में आपसे।
मुझे तो यकीन है, मुझे तो मज़ा भी आया एंड मेरे को यकीन भी है कि हमारे श्रोताओं को भी बहुत मज़ा आया होगा।